प्रणाम मित्रों, व्रत और उपवास, जब भी हम ये दो शब्द सुनते हैं तो हमारे मन मस्तिष्क में एक ही ख्याल उठता है या एक छवि बनती है, और वो यह है कि हमें आज भोजन नहीं करना, या यूँ कहो कि कल हमें भोजन नहीं करना। व्रत का अर्थ सिर्फ भूखे रहना, खाना छोड़ना या मंदिर जाकर नारियल फोड़ना या प्रसाद चढ़ाना नहीं होता। व्रत का अर्थ होता है किसी बात के लिए, किसी विषय के लिए स्वयं के प्रति दृढ़ होना, संकल्पित होना, निश्चय करना या किसी बहुत बड़ी चीज़ के लिए प्रण करना। एक होता है व्रत, एक होता है उपवास। दरअसल हमने व्रत और उपवास को एक ही कर दिया है। व्रत जैसे अभी हमने समझा, और उपवास यानी अपने से ऊपर उठना, अपनी अवस्था से या उसके पास वास करना जो हमसे श्रेष्ठ है, जो हमसे ऊपर है, उसको उपवास करते हैं। पर हमने व्रत उपवास को एक ही कह दिया, यानी खाना छोड़ो, घंटी बजाओ, भूखे प्यासे रहो, भगवान को मनाओ और अपनी मनोकामना को पूर्ण करो। हम खाना तो छोड़ देते हैं, लेकिन हम अपने आप को उस परम पिता या उस परमेश्वर में या उस दिव्य शक्ति में लीन नहीं कर पाते जिसके लिए व्रत रखा जाता है। सोचने वाली बात यह है कि क्या ये वास्तव में हमारा व्रत व्रत होता है? इसी को व्रत उपवास कहते हैं। क्या ऐसा व्रत उपवास से हमारी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं? यह सोचने की बात है। बड़ी हैरानी होती है कि हम व्रत के नाम पर भोजन तो छोड़ देते हैं, लेकिन एक मोबाइल नहीं छोड़ सकते। क्या आप एक दिन या जितने भी दिन का आप व्रत रखते हैं उतने दिन आप मोबाइल से दूर रह पाते हैं? नहीं। क्या आप चुगली, क्रोध, काम, वासना, बदला इनसे दूर रह पाते हैं? नहीं। आप खाना तो छोड़ देते हैं, लेकिन हम चुगली करते भी हैं और हम दूसरों की बुराइयां सुनते भी हैं। हम मोबाइल पे लगे भी रहते हैं, आंखों से बहुत कुछ अच्छा बुरा देखते भी रहते हैं। तो सिर्फ भोजन छोड़ देना व्रत नहीं होता, बहुत कुछ और भी व्रत होता है। तो क्या आप ऐसा कोई दिन है कि आप बिना मोबाइल के या इन सब वासनाओं के, काम, क्रोध, मोह, माया, एक दिन भी रह सकते हैं? यदि आप रह सकते हैं तो अच्छी बात है, इसका मतलब व्रत सक्सेसफुल हुआ। या नहीं रह सकते हैं तो आप प्रण करें कि ऐसा मैं करूँगा, करूँगी तो तो कोई लाभ है। दूसरा, जब भी हम व्रत रखते हैं तो हम भोजन तो छोड़ देते हैं, परंतु व्रत के नाम पर हम पकवानों को खाते हैं। ऐसे पकवान घी में डूबे होते हैं तो मेवों से भरपूर होते हैं। जहां एक ओर हम ये सोचते हैं कि हम भोजन नहीं कर रहे, वहां पर हम भोजन आम दिनों से भी ज़्यादा अच्छा करते हैं। इतने फल हम बाकी दिनों में नहीं खाते जितना हम व्रत के दिनों में खाते हैं। इतने काजू, किशमिश, बादाम, ड्राई फ्रूट्स हम आम दिनों में नहीं खाते जितना हम इन दिनों में खाते हैं। सच तो यह है, vrat के दिनों के खास आलू होते हैं, खास नमक होते हैं, खास नमकीन होती है, खास चिप्स होते हैं, खास लड्डू होते हैं। तो आप क्या नहीं खाते? हम बस कहने को कहते हैं कि हमने आज व्रत रखा है, लेकिन व्रत के दिनों में और व्रत खोलते वक्त हम ज़रूरत से ज़्यादा पौष्टिक, ज़रूरत से ज़्यादा चिकना और ज़रूरत से ज़्यादा स्वादिष्ट हम खाते हैं, पर हम कहते हैं कि हम व्रत रखते हैं। जब व्रत रखते हैं कि आपने सोचा व्रत का एक कारण ये भी है कि जितने दिन या जिस दिन का व्रत रखते हैं जो अन्न बचता है, सुबह का आटा, दूध, चीनी, चावल, जो भी आप समझ लीजिए, तो वो उसको क्या हम दान करते हैं? व्रत कहता है कि जिस दिन आप व्रत रखते हैं उस दिन का अन्न आप किसी ज़रूरतमंद को दें। और सिमिलरली यदि वो नवरात्रों के नौ दिन के व्रत हैं या हमारे मुसलमान भाइयों के रोज़े हैं, तो क्या जितने दिन, महीना या नौ दिन जो आप व्रत रखते हैं, उतना दिन जो आपका अन्न बचता है किसी भी रूप में, क्या आप किसी ज़रूरतमंद को देते हैं? नहीं देते। यदि आप किसी ज़रूरतमंद को नहीं देते तो ऐसे व्रत का कोई फ़ायदा नहीं। व्रत सिर्फ भोजन को त्यागने का नाम नहीं, उस भोजन को जो कि आप व्रत के नाम पे बचाते हैं किसी ज़रूरतमंद को देने का नाम भी है। व्रतों की बात करें तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो व्रत देखा देखी या अपनी मनोकामना की पूर्ण के लिए रख लेते हैं। उन्हें ये भी नहीं मालूम होता ये व्रत कैसे रखा जाता है, क्यों रखा जाता है, जिसका हम व्रत रख रहे हैं उस देवी का या देवता का क्या संबंध है, ग्रह का क्या संबंध है, लोगों को उसके पीछे की कथा भी नहीं मालूम होती। तो ऐसे व्रत का क्या फ़ायदा? और तो और हम लोग नवरात्रों के व्रत रखते हैं। आपने देखा होगा कि नवरात्रों के वक्त हमें कन्या पूजन के लिए लड़कियां चाहिए होती हैं, कुंवारी छोटी बच्चियां चाहिए होती हैं। पूरे वर्ष हमारे भारत देश में कन्याओं की क्या स्थिति है, नारियों की क्या स्थिति है, इस पे कोई ध्यान नहीं देता। बट इन नौ दिनों या अष्टमी नवमी पर जितनी कन्या की पूजा होती है शायद उतनी कभी नहीं होती। पूरे वर्ष भर इसी देश में बलात्कार भी होते हैं तो नारियों की पिटाई भी होती है। तो यदि हमको नवरात्रों का व्रत रखना है तो हमें देवी के अर्थ को समझना होगा, नारी के महत्व को समझना होगा। खाली हलवा चने का प्रसाद चढ़ाकर हमें कन्या को पूजन नहीं करना, हमें उस, उस स्त्री तत्व को समझना है जिसके लिए नवरात्र रखे जाते हैं। इसलिए जब भी व्रत रखें तो इन बातों का ध्यान दें कि खाना छोड़ना ना पड़े, आनंद से उसकी लगन में छूट जाए, तभी आपकी जो दुआ है, आपके जो व्रत हैं, आपकी जो नमाज हैं, आपके जो रोज़े हैं, वो कबूल होंगे। नहीं तो वह सिर्फ एक भोजन छोड़ने का, भोजन त्यागने का कृत्य बनकर रह जाएगा, उपासना का हिस्सा नहीं बन पाएगा।